Mediation, सपोज करिए कि आपके और आपके दोस्त में जो है किसी बात को लेकर डिस्प्यूट हो जाता है, झगड़ा हो जाता है, तो उस केस में आपके जो तीसरा दोस्त होगा या फिर आपका जो कोई और दोस्त होगा वो आता है, जो कॉमन फ्रेंड होगा वो आएगा और आपके दोनों के बीच में जो डिस्प्यूट्स होता है उसको सॉल्व करने की कोशिश करता है। आप क्लासरूम में बैठे हैं, आप जो है क्लासेस ले रहे हैं, उसी में जो है आपके साथ जो बैठा हुआ है उसके साथ आपका कोई डिस्प्यूट हो जाता है, कोई बहस हो जाती है, तो उस केस में जो आपके क्लास में जो टीचर होंगे, जो क्लास टीचर होंगे, वो आएंगे और आप दोनों के बीच में जो है सुलह करवाने की बात करते हैं, आप दोनों के डिस्प्यूट को ख़त्म करने की बात करते हैं, समझाते हैं और जो है वहाँ पे जो भी आपके बीच में आर्ग्यूमेंट होता है उसको ख़त्म करने की बात करते हैं। तो ये जो प्रोसेस है ना कि कोई थर्ड पर्सन आता है और आपके दो बीच, दो लोगों के बीच में जो डिस्प्यूट होता है उसको ख़त्म करने की कोशिश करता है, उसी को Mediation कहते हैं। क्लियर? Mediation क्या है? Mediation is a process that helps people resolve conflict for themselves in a mutually acceptable way in which everyone engaged in the dispute meets with one or more trained mediator। यानी कि जो थर्ड पर्सन जिसने आपके बीच में डिस्प्यूट को ख़त्म किया उसको हम मीडिएटर कहते हैं। क्लियर? तो Mediation क्या हो गया? Mediation पूरा प्रोसेस हो गया जहाँ पे कोई थर्ड पर्सन जो मीडिएटर होता है वो आता है और दो लोगों के बीच में जो डिस्प्यूट्स होता है उसको जो है रिजॉल्व करता है, उसको जो है, जो है ख़त्म करता है उस डिस्प्यूट्स को। क्लियर? तो जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर समझिए कि एचआर डिपार्टमेंट है, तो यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन है, उस ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे एम्प्लॉय काम करते हैं, तो एम्प्लॉय एम्प्लॉय के बीच में किसी न किसी बात को डिस्प्यूट हो जाता है, एम्प्लॉय और बॉस के बीच में डिस्प्यूट हो जाता है। आप सपोज कि दो एम्प्लॉय हैं, दोनों की सेम क्वालिफिकेशन है, सेम एक्सपीरियंस है, लेकिन एक की सैलरी ज़्यादा है, दूसरे की सैलरी कम है, तो इसको लेकर डिस्प्यूट हो सकता है। वर्किंग आवर को लेकर डिस्प्यूट हो सकता है कि आपको जो है पाँच घंटे जो है काम करवाया जाता है, वहीं पर सामने वाले को चार ही घंटे काम करवाया जाता है। आपके ऊपर वर्कलोड ज़्यादा है, सामने वाले के ऊपर वर्कलोड कम है, सामने वाला दस बजे चला आता है जबकि नौ बजे टाइमिंग है, और आपको जो है अगर आप किसी दिन साढ़े नौ बजे आ जाते हो तो आपको जो है डांट सुननी पड़ जाती है। तो अलग-अलग कॉन्सेप्ट को लेकर, अलग-अलग चीज़ों को लेकर डिस्प्यूट हो सकता है और उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए मीडिएटर यानी थर्ड पर्सन का यूज़ किया जाता है। तो वो पूरा प्रोसेस क्या कहलाता है? Mediation कहलाता है। In a private setting the mediator provides a sequential simple process for the parties to discuss their dispute along with their feelings, perception and needs. यानी कि अगर एक प्राइवेट सेटिंग की बात करें तो वहाँ पे क्या होता है कि जो मीडिएटर होता है वो आप दोनों को मिलवाएगा और आप दोनों को मिलवाने के बाद आपसे बोलेगा कि आप डिस्कस करिए अपनी फीलिंग्स को, अपने परसेप्शन को, अपने नीड्स को, और जो भी डिस्प्यूट्स है उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करिए। तो that is Mediation. तो एचआर में भी होता है। आप सपोज कि एक बॉस है और एक एम्प्लॉय, एम्प्लॉय जो है लगातार डेली जो है नौ बजे टाइमिंग है लेकिन साढ़े नौ बजे तक आ रहा है, तो जो बॉस है और जो एम्प्लॉय उनके बीच में डिस्प्यूट होता है। अब जो एम्प्लॉय है वो इस वजह से आ रहा है कि हो सकता है वो सिंगल फादर है या फिर सिंगल मदर है, उसके पास दो बच्चे हैं, उन दोनों बच्चों को रेडी करना, स्कूल भेजना, स्कूल भेजकर फिर खुद को तैयार करके ऑफिस पहुंचना, उसमें जो है उसको डेली जो है लेट हो जा रहा है, तो इस वजह से जो है वो लेट हो जाता है। तो अब दोनों की ही अपनी अपनी प्रॉब्लम है। वो ऑफिसली देखें तो नौ बजे एम्प्लॉय को पहुंचना चाहिए, लेकिन वो पर्सनल रीजन की वजह से नौ बजे नहीं पहुंच पा रहा है। तो इन दोनों की डिस्प्यूट्स को किसी थर्ड पर्सन द्वारा, मीडिएटर द्वारा जो है उसको आप जो है रिजॉल्व कर सकते हैं। जो पर्सन है वो जॉब नहीं छोड़ सकता है, क्यों? क्योंकि उसको जो अपनी फैमिली चलानी है। वहीं पर जो बॉस है वो जो है नहीं चाहता है कि सामने वाला पर्सन जॉब छोड़े, क्योंकि उसको पता है कि वो सिंगल मदर सिंगल फादर है, इसलिए जो है उसको जॉब से निकालना सही नहीं रहेगा। लेकिन वो लेट आ रहा है तो इसकी वजह से डिस्प्यूट्स हो रहे हैं, क्योंकि अगर वो लेट आएगा और उसको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा तो जो बाकी एम्प्लॉय होंगे तो उनके बीच में डिस्प्यूट हो जाएगा, तो इसकी वजह से डिस्प्यूट आ रहा है। तो उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई Mediation यानी कि कोई मिड वे जो है निकालने की बात होती है, तो उसके लिए थर्ड पर्सन को इन्वॉल्व किया जाता है जिसको हम मीडिएटर कहते हैं। और यहाँ पे क्या होगा कि जो बॉस होगा जो एम्प्लॉय होगा दोनों बात बैठ के बात करेंगे और दोनों कोई ना कोई उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं, तो that is called mediation. Clear. तो यहाँ पे Mediation Process में टोटल सिक्स स्टेप्स होते हैं जिसको फॉलो करके किसी भी डिस्प्यूट्स को, दो लोगों के बीच में जो डिस्प्यूट्स होता है उसको रिजॉल्व किया जा सकता है। तो सबसे पहले एग्री टू मीडिएट, यानी कि सबसे पहले जो डिस्प्यूट है जिनके बीच में वो दोनों ही मीडिएट करने के लिए एग्री हों। भाई मैं चाहता ही नहीं हूँ कि आपसे जो है कि मैं मीडिएट करना चाहता हूँ, आपसे झगड़ा ख़त्म ही नहीं करना चाहता हूँ, तो फिर मैं मीडिएट करने के तैयार नहीं होऊंगा। दोनों लोग मीडिएट करने के तैयार होंगे तभी तो मीडिएटर आएगा। ये होगा कि चलो ठीक है किसी तीसरे पर्सन से काम करवाते हैं, ना आपकी ना मेरी, कोई थर्ड पर्सन कहेगा और जो थर्ड पर्सन कहेगा हम उसे मान लेंगे, तो दैट इज Mediation. इसी तरीके से आर्बिट्रेशन होता है जो कि अलग कॉन्सेप्ट है। आर्बिट्रेशन में क्या होता है कि वहाँ पे कोई बॉडी होती है, कोई लॉ होता है, वो जो है वहाँ पे अपॉइंट किया जाता है, उसके द्वारा जिस पर्सन को अपॉइंट किया जाता है उसको हम कहते हैं आर्बिट्रेटर, और वहाँ पे जो है आपको उसकी बात माननी पड़ती है। लेकिन मीडिएटर क्या होता है, ये म्यूचुअली होता है, यानी कि जिससे आपकी डिस्प्यूट है आप दोनों ही बोलते हो कि ठीक है वो सर हैं, सर जैसा कहेंगे वैसा किया जाएगा, तो वो मीडिएटर हो गए। तो यहाँ पे म्यूचुअली जो है आप एग्री करते हो कि हाँ आपको मीडिएट करना है। देन आता है गैदर पॉइंट्स ऑफ व्यू, यानी कि दोनों के पॉइंट्स ऑफ व्यू को रखिए, यानी कि अगर बॉस जो है डिस्प्यूट में है आपके साथ तो उसके क्या पॉइंट्स हैं, उसके क्या व्यू है, वहीं पे आप जो लेट आ रहे हो और बॉस के साथ डिस्प्यूट है तो आपके क्या पॉइंट्स हैं, आपके क्या व्यू है, दोनों को कंसीडर किया जाता है। दोनों के पॉइंट्स को यहाँ पे गैदर किया जाएगा। जो मीडिएटर है वो इन दोनों के पॉइंट को गैदर करेगा। फोकस ऑन इंटरेस्ट, दोनों के इंटरेस्ट पे जो है फोकस करेगा कि वो क्या चाहता है, आप क्या चाहते हो, ठीक है। और फिर उसके बाद जो है एक बीच का रास्ता निकाला जाएगा जहां पे ना बॉस को कोई दिक्कत हो ना ही एम्प्लॉय को कोई दिक्कत हो, यानी कि विन विन ऑप्शन का यहाँ पे जो है फाइंड आउट करने की कोशिश की जाती है। फिर जो डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल होंगे उसको इवेलुएट किया जाएगा और फिर फाइनली जो है एक एग्रीमेंट बन जाएगा जिसको जो है दोनों लोग फॉलो करेंगे और डिस्प्यूट को रिजॉल्व कर दिया जाता है। तो इस तरीके से टोटल यहाँ पे छः स्टेप्स होते हैं कि सबसे पहले जिनके बीच में डिस्प्यूट है वो एग्री करें कि हाँ हमको मीडिएट करना है, फिर एक मीडिएटर आएगा, मीडिएटर जो है सभी पॉइंट्स को जो है गैदर करेगा, दोनों जो दोनों डिस्प्यूट में हैं, दोनों पार्टी जो डिस्प्यूट में है उन दोनों के पॉइंट्स को समझेगा, दोनों के व्यू को समझेगा, उसके बाद जो है दोनों के इंटरेस्ट को देखेगा कि दोनों चाहते क्या हैं, उसके बाद एक विन विन ऑप्शन का जो है डिफरेंट ऑप्शंस फाइंड आउट करेगा, अल्टरनेट ऑप्शंस फाइंड आउट करेगा, जो जो सिचुएशन होती हो सकती हैं उसके अकॉर्डिंग फिर जो बेस्ट ऑप्शन होगा उसको जो इवैल्यूएट करके सेलेक्ट करके और एक एग्रीमेंट क्रिएट कर दिया जाता है और उस एग्रीमेंट के तहत जो है दोनों अपना काम कर रहे होते हैं और डिस्प्यूट को रिजॉल्व कर दिया जाता है। क्लियर। तो यहाँ पे जो है different different type of mediation process हैं। तो जैसे एक होता है इवैल्यूएटिव Mediation. इवैल्यूएटिव Mediation यानी कि जहाँ पे मीडिएटर क्या करता है, वो रिकमेंड करता है, सजेस्ट करता है, अपने ओपिनियन को एक्सप्रेस करता है दोनों पार्टीज को कि आप ऐसा करो तो आपके बीच में झगड़ा खत्म हो जाएगा। तो a type of mediation in which mediator are more likely to make recommendation and suggestion and to express opinion. अब जो मीडिएटर है, देखिए कई सारे सिचुएशन हो सकते हैं। एक मीडिएटर ऐसे होते हैं जो कि दोनों के बीच में खड़े होते हैं, वो कहते हैं कि नहीं तुम ऐसा करो, नहीं तुम ऐसा करो, ठीक है। तो वो मतलब कि टोटली इन्वॉल्व होते हैं उस Mediation Process में। वहीं पे एक ऐसे मीडिएटर होते हैं जो कि साथ में खड़े रहेंगे, लेकिन अगर कोई गलत बोलेगा तो फिर वो इंटरप्ट कर देंगे, नहीं आप गलत बोलो, आपको ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो दैट इज़ फैसिलिटेटिव मीडिएटर। तो यानी कि अलग-अलग नेचर जो है, अलग-अलग रोल जो है मीडिएटर परफॉर्म करते हैं। तो इवैल्यूएटिव Mediation में क्या हो गया कि जो इवैल्यूएटर हो, जो मीडिएटर होता है वो इन्वॉल्व होता है, वहाँ पे वो रिकमेंड करेगा कि आप ऐसा करो, आप ऐसा करना चाहिए, ऐसा करोगे तो ये चीज़ें फ़ायदा होगा आपको, दूसरे को दूसरा फ़ायदा होगा। तो वो रिकमेंड करता है, सजेस्ट करता है, ओपिनियन को अपने एक्सप्रेस करता है। Mediator is more involve in terms of mediator suggesting और proposing practical results and effectively attempting to bring the parties to a resolution. तो यहाँ पे क्या है, एक्टिव पार्टिसिपेशन है। इवैल्यूएटिव Mediation में क्या होता है कि जो मीडिएटर होता है उसका एक्टिव पार्टिसिपेशन होता है, वो इन्वॉल्व होता है, वो सजेस्ट करता है, रिकमेंड करता है और अपने ओपिनियन को भी एक्सप्रेस करता है। यानी कि ये नहीं कि जो दो लोग के बीच में डिस्प्यूट है खाली वही बात कर रहे हैं, ये भी जाएगा, ये भी बात करेगा, ये भी सजेशन देगा, ये भी रिकमेंड करता है। वहीं पर दूसरा Mediation है दैट इज फैसिलिटेटिव Mediation. तो फैसिलिटेटिव Mediation में ये क्या है, ट्रेडिशनल Mediation कहते हैं इसको। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो एक्सपर्ट होता है, फिर प्रोफेशनल मीडिएटर होता है, वो फैसिलिटेट करता है कि दोनों के बीच में निगोशिएशन हो सके, एक एग्रीमेंट जो है फॉर्म हो जाए जिससे कि पार्टीज के बीच में डिस्प्यूट खत्म हो जाए। क्लियर। तो an expert or professional mediator attempts to facilitate negotiation agreement between the parties in dispute. तो जो पार्टीज हैं जिनके बीच में डिस्प्यूट है उनके बीच में जो एग्रीमेंट बन रहा है उसको निगोशिएट करने में जो है वो हेल्प करता है। दैट्स इट। ये फैसिलिटेट करता है Mediation को, दैट्स इट। यहाँ पे वो अपना रिकमेंडेशन, अपना सजेशन या फिर जो है ओपिनियन है वो यहाँ पे आपको नहीं बताएगा कि आप ऐसा कर लो, आप ऐसा कर लो। यहाँ पे दोनों पार्टीज जो डिस्प्यूट में है वही अपने आप डिसाइड करती हैं, बस उन दोनों को निगोशिएट करने के लिए जो है मीडिएटर आ जाता है कि हाँ आप दोनों बातचीत करिए, अपने प्रॉब्लम को खुद ही सॉल्व करिए। Rather than making recommendation and suggestions और forcing a decision, the mediator urge and encourage disputants to arrive at their own voluntary solution by investigating each other's more profound interest. यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे जो मीडिएटर होता है वो रिकमेंड या सजेशन नहीं करता है या फिर कोई फोर्स डिसीजन नहीं देता। यहाँ पे वो आपको इनकरेज करेगा, आपको आपसे अर्ज करेगा, रिक्वेस्ट करेगा कि जो है आप वॉलेंट्री अपने आप से कोई जो है बीच का रास्ता निकालिए, कोई सोल्यूशन निकालिए और जो है इस डिस्प्यूट्स को ख़त्म करिए। तो इस टाइप के हम Mediation को क्या कहते हैं, फैसिलिटेटिव Mediation. वहीं पे आता है ट्रांसफॉर्मेटिव Mediation. तो ट्रांसफॉर्मेटिव Mediation क्या हो गया कि यहाँ पे जो है आपको रिकमेंड या सजेशन नहीं करेगा, यहाँ पे बोलेगा कि जो आपका जो कॉन्फ्लिक्ट का अप्रोच है, जो आपका परसेप्शन या फिर इंटरेक्शन है, उसको ही ट्रांसफॉर्म कर देगा, उसको ही चेंज कर देगा। यानी कि जिस वजह से आप झगड़ा कर रहे थे, जिस वजह से आपका डिस्प्यूट था, वही बदल देगा। ऐसा लगेगा कि आपको कि हम झगड़ा कर ही क्यों रहे थे, या तो कोई झगड़ा करने का कोई डिस्प्यूट का कोई लॉजिक ही नहीं था। तो इंस्टेड ऑफ सीकिंग रेजोल्यूशन यानी कि सेटलमेंट और agreement, transformative mediation seeks to change यानी transform party interaction, perception and approach to conflict. यानी कि जो कॉन्फ्लिक्ट का अप्रोच है उसको चेंज करेगा। जब आपका कॉन्फ्लिक्ट का अप्रोच ही चेंज हो जाएगा तो फिर बट ऑब्वियस बात है कि वहाँ पे डिस्प्यूट क्या होगा, रिजॉल्व हो जाएगा। In transformative mediation, mediator focus on engaging and empowering disputants to resolve their conflict and urging them to perceive each other need and interest. तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे ये बोलता है कि जो मीडिएटर होता है वो आपसे कहेगा कि जो डिस्प्यूटेंट ए है और जो दूसरा डिस्प्यूटेंट बी है, ए को बोलेगा कि आप बी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए, बी को बोलेगा आप ए के point of point of view से सोचिए, बी को बोलेगा कि ए की नीड को समझिए, ए का परसेप्शन क्या है उसको समझिए, और ए को बोलेगा कि बी की नीड क्या है, बी का परसेप्शन क्या है उसको समझिए। यानी कि अप्रोच जो है कॉन्फ्लिक्ट का उसको चेंज करेगा। अभी तक क्या है, मैं ये चाहता हूँ, मैं ये चाहता हूँ, सब मैं मैं कर रहे थे। अब यहाँ पे क्या है कि आप क्या चाहते हो, आप क्या चाहते हो, उस चीज़ को समझिए। तो ट्रांसफॉर्मेटिव, ट्रांसफॉर्म कर रहा है कॉन्फ्लिक्ट के अप्रोच को, दोनों के परसेप्शन को, ठीक है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ट्रांसफॉर्मेटिव Mediation, ये जो है पहली बार Robert A Baruch Bush and Joseph P Folger ने जो है 1994 में अपने book the promise of mediation में इसको डिस्क्राइब किया था, ट्रांसफॉर्मेटिव Mediation को। क्लियर। वहीं पे एक लास्ट आता है court mandate mediation. Court mandate mediation नाम से ही क्लियर है कि यहाँ पे क्या है कि कोर्ट कह देता है कि आपको जो है Mediation करना ही होगा। Compulsory mediation is to bring the parties to mediation process. यहाँ पे क्या होता है कि अब सपोज रहे कि दो लोगों के बीच में डिस्प्यूट है, अब दोनों लोग क्या कह रहे हैं कि हमें Mediation करना ही नहीं है, हमें थर्ड पार्टी नहीं चाहिए हमारे Mediation के लिए। तो यहाँ पे क्या होता है कि कोर्ट कहता है कि नहीं, आपको जो है Mediation करना होगा, आपको Mediation Process में आना होगा। It is the process of coercion into mediation but not coercion within the mediation. तो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि आपको Mediation Process में लाने के लिए आपको डराया जाता है, कोर्ट का रूल लेके आया जाता है कि आपने कोर्ट ने आदेश दिया है आपको Mediation Process में आना होगा। लेकिन हाँ, जो Mediation होता है उसमें कोर्ट का या फिर उसमें कोई कोर्सन नहीं होता, उसमें कोई डराना धमकाना नहीं होता, या फिर बिना डर के आपको जो है Mediation करना है। Mediation करवाने के लिए जो है कोर्ट आ जाता है, लेकिन Mediation में जो टर्म्स होते हैं, रूल रेगुलेशन होते हैं, जिस जो Mediation का प्रोसेस होगा उसमें आपको जो है कोई क्वेश्चन नहीं होगा। तो कोर्ट मैंडेट, क्लियर। तो यहाँ पे क्या होता है कि आपको कंपलसरी Mediation करने के लिए बोला जाता है। यहाँ पे क्या है कि आप जो है Mediation नहीं करना चाहते थे तो कोर्ट ने ऑर्डर दिया कि आपको Mediation करना पड़ेगा, बस ये इतना तक है। उसके बाद जो Mediation होता है, जो प्रोसेस होता है, उसमें कोर्ट का कोई इन्वॉल्व नहीं होता, उसमें जो डिस्प्यूटेंट है वो खुद ही जो है मीडिएट करते हैं, खुद ही जो है निगोशिएट करते हैं अलग अलग चीज़ों को। तो तो Mediation Process में दो चीज़ों का एनालिसिस करना जरूरी होता है, एक है Moderation analysis और दूसरा है Interaction analysis. तभी जो मीडिएटर है वो अच्छे से जो है Mediation को कंप्लीट कर पाएगा, निगोशिएशन को सही तरीके से कंप्लीट कर पाएगा। तो उसमें एक आता है Moderation analysis. Moderation यानी कि मॉडरेटर, मॉडरेटर कौन होता है? एक आर्बिट्रेटर, फिर जो मीडिएटर होता है हम उसी को मॉडरेटर कहते हैं। मॉडरेटर यानी कि an independent variable That change the nature of the relationship between other variable. यहाँ पे क्या होता है कि जो मॉडरेटर होता है वो किसी भी वेरिएबल का जो है नेचर वो चेंज कर देता है, रिलेशनशिप दो लोगों के बीच में जो रिलेशनशिप है उसको चेंज कर देगा, तो उसको हम क्या कहते हैं, मॉडरेटर कहते हैं। तो moderator are responsible for the facilitation, review and guidance of a discussion और a debate and its related interaction. Suppose करें कि दो लोगों के बीच में डिबेट हो रहा है, तो दो लोगों के बीच में डिबेट हो रहा है, डिबेट होते होते उन लोगों के बीच में डिस्प्यूट होने लगता है, तो उस केस में जो मॉडरेटर होता है यानी कि जो फैसिलिटेटर होता है या फिर आपके टीचर जो खड़े होते हैं जिनके सामने आप डिबेट कर रहे हो, वो आपको जो है कंट्रोल करता है। जैसे अगर हम न्यूज़ डिबेट देखते हैं तो न्यूज़ डिबेट में जब दो लोग डिबेट कर रहे होते हैं उसमें झगड़ा या तू तू मैं पे उतर आते हैं, तो उस केस में जो एंकर आता है वो बीच में आता है, या तो किसी को साइलेंट कर देगा, दोनों को साइलेंट कर देगा, फिर टॉपिक चेंज कर देगा, क्वेश्चन चेंज कर देगा। तो उसको हम क्या कहते हैं, मॉडरेटर कहते हैं। यानी कि वो क्या करता है कि वो नेचर ऑफ रिलेशनशिप को चेंज कर लेता है। Moderator use the standard और guideline to ensure that all the content share during a discussion और debate is appropriate and adheres to the organisation rule. यानी कि जब भी Mediation होता है तो उस केस में जो मॉडरेटर होता है ये ऑब्जर्व करता है कि जो भी डिस्कशन हो रहा है वो गाइडलाइन के अकॉर्डिंग हो रहा है या और ऑर्गेनाइजेशन के रूल के अकॉर्डिंग ही हो रहा है, कोई गलत डायरेक्शन में जो है वो निगोशिएशन या फिर जो Mediation है वो कोई गलत डायरेक्शन में नहीं जा रहा है, तो उस चीज़ को जो है वो मॉडरेट करता है, उस चीज़ को वो चेक करता है। A moderator analysis is use to determine whether the relationship between two variable depends on the value of third variable और नॉट। यानी कि Moderation analysis में इस चीज़ को भी चेक किया जाता है कि जो रिलेशनशिप है बिटवीन टू वेरिएबल उस पर जो थर्ड पार्टी का कोई इंपैक्ट पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है। यानी कि हमने मीडिएटर तो बुला लिया है कि हम Mediation करेंगे और मीडिएटर के लिए थर्ड पार्टी आ भी गया, लेकिन थर्ड पार्टी का कोई इन्वॉल्व ही नहीं है, कोई रोल ही नहीं है, हम आपस में ही डिस्कस किए जा रहे हैं, हम आपस में बात किए जा रहे हैं, थर्ड पार्टी का कोई रोल ही नहीं है, यानी कि उसकी वजह से कोई हमारे निगोशिएशन में इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है, तो वो चीज़ भी क्या है, Moderation analysis उसमें हेल्प करता है। जब अगर थर्ड पार्टी का कोई इंपैक्ट ही नहीं है आपके डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने में, तो उस, उस मॉडरेटर का कोई यूज़ ही नहीं है। तो Moderation analysis यानी कि यहाँ पे ये चीज़ किया जाता है कि मॉडरेटर का कोई रोल है या नहीं है, कोई इम्पैक्ट है या नहीं है, और साथ ही साथ जो Mediation हो रहा है, जो निगोशिएशन हो रहा है वो ऑर्गेनाइजेशन के रूल के अकॉर्डिंग जो है हो रहा है कि नहीं हो रहा है। पे दूसरा है Interaction analysis. Interaction analysis में क्या किया जाता है कि जो इंटरेक्शन हो रहा है दोनों डिस्प्यूटेंट के बीच में उसको एनालाइज किया जाता है, उसको जो है ऑब्जेक्टिवली और सिस्टमेटिकली ऑब्जर्व किया जाता है कि दोनों के बीच में क्या बातचीत हो रही है, वर्बल और नॉन वर्बल इंटरेक्शन में क्या चीज़ें कही जा रही हैं, किसने शुरुआत की है बातचीत की, कौन क्या रिस्पॉन्स दे रहा है, कैसे रिस्पॉन्स दे रहा है, कौन चुप बैठा है, कौन बोल रहा है, कौन किसकी फीलिंग को एक्सेप्ट कर रहा है, कैसे वो आर्ग्यू कर रहे हैं, कैसे एक दूसरे को सुन रहे हैं, लेक्चर कौन दे रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो भी Mediation के प्रोसेस में हो रही होती है, जो भी इंटरेक्शन हो रहा होता है, चाहे वो वर्बल हो चाहे वो नॉन वर्बल फॉर्म में हो, उस चीज़ को एनालाइज करना, उस चीज़ को ऑब्जर्व करना ही Interaction analysis कहलाता है। तो objective and systematic observation of interaction, verbal non verbal interaction, initiation यानी कि किसने जो है डिस्प्यूट, जो दो डिस्प्यूटेंट हैं तो उसमें कोई तो होगा जो पहले बात करेगा कि अच्छा ये बताओ कि तुम क्या चाहते हो, अच्छा ये बताओ कि आप क्या चाहते हो। तो इनिशिएशन क्या है, सामने वाले का रिस्पॉन्स कैसे दे रहा है, साइलेंट है या फिर कुछ बात कर रहा है, फीलिंग को एक्सेप्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, आर्ग्यू कर रहा है, लिसन सुन रहा है या नहीं सुन रहा है, या फिर खाली लेक्चर दिए जा रहा है। तो ये सारी चीज़ों को जो है वहाँ पे सिस्टमेटिकली तरीके से ऑब्जर्व किया जाता है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, Interaction analysis कहते हैं। तो जब आप Interaction analysis करोगे ना, जो मीडिएटर होता है जब वो Interaction analysis करता है तो उसके बेसिस वो आइडेंटिफाई कर सकता है कि कौन कौन सी बातें हैं जो कि ये लोग कर रहे हैं और कौन सी बातें हैं जिस पे एक दो, दोनों लोग सहमति हैं और कौन सी बातें हैं जिस पे दोनों लोग सहमत नहीं हैं। तो इसके बेसिस पे फिर वो एक सजेशन या रिकमेंडेशन दे सकता है उन दोनों को कि हाँ आप जो है इस बात पे बात करिए, इस पहलू पे बात करिए कि आपका डिस्प्यूट जो है वो रिजॉल्व हो जाएगा। तो ये समझ सजेशन देने के लिए होता नहीं है कि दोनों के बीच में डिस्प्यूट हो गया है, दो लोग आपके दोनों दोस्त हैं, दोनों के बीच में झगड़ा हो गया है, तो आप आते हो पूछते हो अच्छा ये बताओ कि बात क्या है, आप पूछते हो कि बात क्या है, जब आप बात बताओगे तभी तो मैं आपको सोल्यूशन दे पाऊंगा। तो वही चीज़ Interaction analysis होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि दो लोग के बीच में डिस्प्यूट हुआ है तो दोनों के बीच में क्या इंटरेक्शन हुआ है, क्या इंटरेक्शन हो रहा है, या वो रिजॉल्व करने के लिए क्या क्या बातें कर रहे हैं, उस चीज़ को एनालाइज करना ही Interaction analysis कहलाता है। तो Interaction analysis में क्या होता है कि यहाँ पे इन सारी चीज़ों से रिलेटेड डेटा को कलेक्ट किया जाता है, उसको एनालाइज किया जाता है और उसके बेसिस पे फिर जो भी सजेशन होता है, जो भी रिकमेंडेशन होता है, फिर जो भी ओपिनियन होता है मीडिएटर वो प्रोवाइड करता है दोनों डिस्प्यूटेंट्स को, जिससे कि वो सही तरीके से डिस्कशन कर सकें और सही तरीके से निगोशिएट कर सकें। तो that is interaction analysis. Wish you all the best, keep watching.